जी, मेरी पहली कॉल आज gsfc में खरीदारी की सलाह रहेगी। सो पूरा ही सेक्टर आज एक अच्छा मोमेंटम में है और gsfc ने जो रिसेंट स्विंग हाइज बनाए थे कंसोलिडेशन में, उसके ऊपर ब्रेकआउट दिया है। वॉल्यूम्स भी आज देखेंगे तो उन्होंने रोज के कंपैरेटिवली जो एवरेज वॉल्यूम्स होते हैं वो पहले एक डेढ़ दो घंटे में ही हो गए हैं। तो करंटली टू फोर्टी नाइन के आसपास यहाँ पे gsfc में खरीदारी करें, टू थर्टी सेवन का Stop Loss रहेगा और टू सेवेंटी फाइव के नियर टर्म टारगेट्स इस अपमूव में एक्सपेक्ट करें।
हम्म टू सेवेंटी फाइव के टारगेट्स के लिए आप यहाँ पर लॉन्ग जा सकते हैं। gsfc में डे हाई के आसपास ऑलरेडी कामकाज कर रहा है। दो सौ सैंतीस का एक Stop Loss यहाँ पर मेंटेन करके चलने की राय दी जा रही है। तो एक एक कॉल तीनों की तरफ से हो चुकी है। प्रदीप, आपकी तरफ से दूसरी कॉल,
सुमित जी, अभी के लिए मैं एक ही कॉल दूंगा। कुछ एक स्टॉक है मेरे ध्यान में, पर वहां पे मैं ब्रेकआउट का कंफर्मेशन का वेट करूंगा। फिलहाल मेरी तरफ से एक ही कॉल है।
तो अभी वेट रहेगा। आ, संकल्प, आपकी तरफ से दूसरी कॉल।
जी, मैं चंबल फर्टिलाइजर में लॉन्ग जाना चाहता हूँ with a stop loss of three eighty four and जो टारगेट्स मैं देख रहा हूँ वो है फोर थर्टी। एक पुराना स्विंग हाई था जो इसने आज बहुत कंफर्टेबली वॉल्यूम ब्रेकआउट्स के साथ क्रॉस किया है। मुझे लगता है इसमें अपमूव और बाकी है अभी, तो इसमें लॉन्ग जाना चाहता हूँ।
तो चंबल फर्टिलाइजर करीब तीन सौ चौरासी रुपये का एक Stop Loss मेंटेन करेंगे। चार सौ तीस रुपये के टारगेट्स के लिए आप लॉन्ग साइड पे जाएंगे। तीन सौ छियानवे रुपये के आसपास का मौजूदा स्तर है। एक अच्छे अपमूव में ये ऑलरेडी स्टॉक ट्रेड करता हुआ दिखाई पड़ भी रहा है। सो चार सौ तीस रुपये के टारगेट्स के लिए आप लॉन्ग साइड पे चंबल फर्टिलाइजर को देख सकते हैं। रुचित, आपकी तरफ से दूसरी कॉल।
डिफेंस स्पेस काफी अच्छा कर रहा है, जिसमें एमटार टेक का नो यहाँ पे खरीदारी की सलाह रहेगी। सो यहाँ पे ये देखेंगे तो ये स्टॉक एक रिलेटिव अंडर परफॉर्मर रहा है अब तक, लेकिन ये रिसेंट करेक्शन के बाद में आवरली चार्ट्स पे पॉजिटिव डाइवर्जेंस देखे गए, क्या जहाँ पे नो नए लोस प्राइस में बनाए है आवरली चार्ट्स पे, बट आर एस आई ने एक हायर लो बनाया है। सो यूजुअली ऐसे जो डाइवर्जेंसेस होते हैं उसके बाद एक पुल बैक मूव एक्सपेक्ट करनी चाहिए। तो अभी उन्नीस सौ पंद्रह के आसपास ये चल रहा है, तो यहाँ पे खरीदारी करें। अठारह सौ पचास के नीचे के Stop Loss और दो हज़ार पचास के अराउंड के टारगेट स्टॉक में रहेंगे।
दो हज़ार पचास के आसपास के टारगेट्स के लिए आप लॉन्ग जाएंगे। अट्ठारह सौ पचास का एक Stop Loss मेंटेन करेंगे। रुचित, आपने डिफेंस की बात की है तो एक बार हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स और लिमिटेड एच ए एल और देखिए, क्योंकि वो भी आज अपने नए ऑल टाइम हाइस पर है। मार्केट कैप ढाई लाख करोड़ पहुंच गई उसकी भी। उसको कैसे रीड कर रहे हो आप?
इवन ये भी काफी स्ट्रॉन्ग है। अगर आप एच ए एल देखे, बी एल देखे, बी डी एल देखे, नो ये पूरा ही सेक्टर एक काफी अच्छे मोमेंटम है। और इनफैक्ट आप एच ए एल जैसे स्टॉक्स तो देखेंगे तो जो रिसेंट मार्केट में करेक्टिव फेजेस भी कुछ रहे थे, उसमें ये एक ऐसा स्टॉक था जो करेक्टिव फेज के टाइम पे भी आ, कुछ भी प्राइस वाइज डिप नहीं दे रहा था। तो जो ऐसे स्टॉक्स रहते हैं कि जहां पे ब्रॉडर मार्केट्स में करेक्शन होता है बट वो स्टॉक्स नहीं गिरते, तो वो क्लियर दिखाता है कि रिलेटिव आउट परफॉर्मेंस वो स्टॉक्स में है। और I think इसीलिए अब जब मोमेंटम रिज्यूम हुआ है तो ये आउट परफॉर्मेंस आगे कंटिन्यू रह रहा है। सो स्ट्रक्चर्स काफी स्ट्रॉन्ग है, तो यहाँ पे भी I think H A L में भी फोर्टी टू हंड्रेड तक के नियर टर्म टारगेट्स स्टॉक में आ सकते हैं।
तो हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड आज नए ऑल टाइम हाई पर ऑलमोस्ट चार हज़ार के आसपास ये स्टॉक अभी ट्रेड कर रहा है।